वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ईगो। तो सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि ईगो की वजह से स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ मसले, कुछ इश्यूज हो सकते हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि आप किसी चीज़ को लेकर बहुत ब्लाइंड हो रहे हैं। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है उनकी आंखों में पट्टी बंधी हुई है। होता है ना कभी-कभी हम अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए इतने ज़्यादा फोकस हो जाते हैं कि हम गलत तरीके से भी चीज़ों को कर लेते हैं, या फिर जो चीज़ें ठीक नहीं होती हैं हम उनको ले आँखों में पट्टी बांध लेते हैं। देखिए ये जो एक एग्जाम्पल मेरे माइंड में आया, मैंने आपको कहा कोई भी चीज़ हो सकती है जिसके लिए आंखों में पट्टी बांधी हुई है, मतलब आप देखना ही नहीं चाह रहे हैं, not that आप इग्नोर कर रहे हैं, बट आपको लग रहा है यार अपना काम कर लो, अपने you know जो भी चाह रहे हैं उसका रिजल्ट मिल जाए, उसका आउटकम हो जाए, और उस पर आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और देखिए अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ऐसी एनर्जी से बहुत शॉर्ट टर्म हमें एक खुशी मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है, या फिर एक पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। लॉन्ग टर्म में हम परेशान होते हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान है जो आपको थोड़ा सा कंट्रोल कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, और ये प्रोफेशनल फ्रंट की मैं बात कर रही हूँ। और देखिए जब भी, भी कोई इंसान ऐसे कर रहा हो ना, तो हमें उसी टाइम उनको करेक्ट करना चाहिए। बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम अगर बॉस हैं तो हम क्या करें। देखिए I know boss को हमने रिगार्ड करना है, रिस्पेक्ट करनी है, but at the same time अपनी बॉडी लैंग्वेज से या किसी भी तरीके से हम उनको कन्वे कर सकते हैं कि भाई हम नहीं टॉलरेट करेंगे, क्योंकि जब हम डर जाते हैं ना तभी हम परेशान होते हैं। एक हिंदी में कहावत है ना, जो डर गया सो मर गया। और इसका मतलब ये नहीं है कि हम बिल्कुल उल्टा सीधा मुंह पे बोलना शुरू कर दें, but yes you know we have to create healthy boundaries. और जो एक और चीज़ ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कि आप ही किसी चीज़ को लेकर बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप एफर्ट कर रहे हैं या जो भी आपका गोल है जिसके लिए आप एफर्ट कर रहे हैं उसको लेकर बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं। आपको लग रहा है कि बस ये तो मुझे आउटकम चाहिए ही चाहिए, कुछ भी हो जाए ये तो मुझे अचीव करना ही करना है, which is a very good thing. हमें will power रखनी चाहिए, हमें फोकस्ड होना चाहिए, लेकिन जब यही चीज़ें ओवर हो जाती हैं ना तो फिर वो ऑब्सेशन बन जाती हैं। और देखिए obsession is a negative energy, negative energy positive result नहीं लेकर आती है। और इन्हीं एनर्जीज़ की वजह से इतना एक स्ट्रेस, टेंशन हो जाता है हम आउटकम से। यहाँ पर देखिए मैं आउटकम का एग्जाम्पल दे रही हूँ, लेकिन कोई भी चीज़ हो सकती है जिससे हम बड़े अटैच हो जाते हैं तो फिर हम परेशान होते हैं।
और ये भी हो सकता है कुछ के लिए कि किसी चीज़ को लेकर बहुत एक एडिक्शन हो रही है, वर्कोहॉलिक हो रहे हैं, जितना काम कर सकते हैं उससे भी ज़्यादा कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर एक्चुअली में मैं आपको बता रही हूँ कि किस किस रीज़न की वजह से स्ट्रेस हो सकता है, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहीं स्ट्रेस की बात करता है। और जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई, अगर आप भी इनमें से किसी भी चीज़ को पाएँ तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए इन चीज़ों को अगर आपने चेक करके करेक्ट कर लिया तो ये वीक आपका बड़ा अच्छा जाएगा। जो भी चीज़ आपको स्ट्रेस दे रही है, टेंशन दे रही है, वो बहुत ही यू नो आसानी से आप ओवरकम कर पाएंगे, आप रिलैक्स फील करेंगे। लेकिन अगर इन्हीं चीज़ों को आपने चेक करके करेक्ट नहीं किया तो फिर आप परेशान होंगे, क्योंकि देखिए ईगो का कार्ड कहीं राइडर वेट में डेविल का कार्ड है और डेविल का कार्ड कहीं स्ट्रेस टेंशन की बात करता है। अब रीजंस मैंने आपको बता दिए, फिर से एक बार रिपीट करूं, ईगो तो है ही है एक रीज़न। दूसरा रीज़न है आप बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं, जो भी कर रहे हैं आप कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी नहीं है, या तो आप कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं या फिर कोई आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं किसी भी चीज़ से। तो देखिए किसी भी चीज़ को लेकर इनमें से कोई भी चीज़ पाएँ तो उसको चेक करके करेक्ट करेंगे, ये वीक आपका ठीक जाएगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बहुत जल्दबाजी में है भाई, आप बहुत ही जल्दबाजी में हैं और ये जल्दबाजी सब वर्गोस के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए जल्दबाजी कहीं जाने की हो सकती है, कुछ के लिए काम करने की हो सकती है, कुछ के लिए अगेन कोई भी हो सकती है सिचुएशन, क्योंकि फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, पॉसिबल नहीं है कि मैं सारी सिचुएशंस आपको बताऊँ, बट येस जल्दबाजी आप कर रहे हैं और अगर ऐसा आप भी पाएँ वर्गोस तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। आपसे बात करते करते एक दो सिनेरियोज और यू नो माइंड में आए, जैसे होता है ना जल्दी जल्दी हम शॉपिंग कर रहे हैं, बहुत टाइम से कोई चीज़ खरीदना चाह रहे हैं, हमने जल्दी जल्दी बिना सोचे समझे कर लिया, या यू नो किसी के घर जाना है या ट्रैवल करना है तो बड़ी जल्दी जल्दी में प्लान बना लिया, विच इज़ फाइन, कभी कभी हो जाता है, बट पॉज करके अच्छे से समझ लें कि भाई आप क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। हालांकि देखिए ये कार्ड कहता है कि आप बहुत क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आप कंफ्यूज्ड हैं। इनफैक्ट अगर कोई कंफ्यूजन है तो उसको भी आप हटाते हुए दिख रहे हैं। आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, अपने गोल अपने मकसद को अपने सामने रखते हुए बहुत ही कंसंट्रेशन के साथ आप उस डायरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हैं, which is again very good. But थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी पॉज करके या यू नो माइंड में ही इस चीज़ की चेकिंग कर लें कि कहीं ऐसा तो नहीं आप ओवर लॉजिकल हो रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं आप ओवर माइंड से चल रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं आप इतने ब्लंट और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं कि आपके लव्ड वंस को आपकी बातें हर्ट कर रही हैं।
कहीं ऐसा तो नहीं कि आप बिल्कुल भी इमोशंस और फीलिंग्स को कंसिडर ही नहीं कर रहे हैं, और अगर ऐसा पाएँ तो फिर से कहूँगी चेक करके करेक्ट करें। Otherwise knight of swords is a neutral card, मतलब ये कार्ड कहता है कि बहुत तेज़ी से या तो चीज़ें हो रही हैं, बहुत स्पीड से चीज़ें हो रही हैं, या फिर बहुत स्पीड से आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं और क्लैरिटी के साथ करना चाह रहे हैं, इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर आप इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को अपने ऊपर बिल्कुल भी हावी नहीं होने दे रहे हैं। Again which is a very good thing, but heart और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें। और यस, एक और चीज़ याद आई कि आप इस वीक ट्रैवल कर सकते हैं या ट्रैवल से रिलेटेड आपकी प्लानिंग बन सकती है, और सडन चेंजेस भी पर्सनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे हो सकते हैं, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है, छोटे मोटे सडन चेंजेस ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, लेकिन कुछ के लिए, इक्का दुक्का के लिए कोई बड़ा भी सडन चेंज रह सकता है। अब सडन चेंज सबके लिए डिफर करेगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से वाइट विच का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बी द लाइट। तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है कि किसी से ना बियॉन्ड द पॉइंट किसी भी चीज़ की उम्मीद या एक्सपेक्टेशन ना करें। इस कार्ड में आउल बना हुआ है और आउल कहीं विजडम को रिप्रेजेंट करता है, तो आपने अपनी विजडम से, अपनी समझ से चीज़ों को करना है और आपने लोगों को रास्ता दिखाना है, लोगों के ऊपर डिपेंड ना करें कि वो आपको रास्ता दिखाएंगे, वो आपको गाइड करेंगे। और बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ, बहुत ही पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ आपने चीज़ों को डील करना है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर।
थोड़ी सी जो राइड है ना वो बम्पी है, तो डेट्स को केयरफुली नोट कर लीजिएगा। हो भी सकता है कुछ भी ना हो, लेकिन अगर खुदा ना करे कोई अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन, सिचुएशन अगर आ जाए तो आप पहले से कमर कस के रखिए ताकि आपको पता हो कि हमने इसको कैसे डील करना है। Twenty seventh, twenty eighth relaxing dates हैं, बच्चों के साथ टाइम गुजारें, बड़ा मज़ा आएगा आपको। बच्चों को अपना टाइम दें, बच्चों के साथ उनकी सुने, उनकी सिचुएशन में ज़रा इन्वॉल्व होइए। और लव लाइफ में अच्छी डेट्स हैं, तो वो वर्गोस जो लव लाइफ में हैं उनके लिए भी तारीखें जो हैं ये बड़ी मज़े की हैं और आपकी एक अल-, मतलब आसान डेट्स हैं। अगर आप कोई अपना मौक़िफ़ तस्लीम करवाना चाहते हैं तो ये आपके लिए एक आसान डेट्स हैं। ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टीएथ ये थोड़ी सी स्लो हो जाती हैं।
हेल्थ को भी स्लो कर देती हैं, या कोई स्टमक इशू ना आपको जो है वो बढ़ जाए आपका, या हेल्थ एरिया आपके लिए कोई प्रॉब्लम ना पैदा कर दे। तो यहाँ पे जो है आपको थोड़ी सी एहतियात करनी पड़ेगी वर्गोस अपनी हेल्थ एरिया और हमारे वो वर्गोस जो जॉब में हैं। और इसी तरह अपने ज़रा स्टाफ पे भी नज़र रखिए और कुलीग्स के साथ बहुत ही मसलहत पसंद रवैये के साथ उसको ज़रा समझ के चलिएगा, ज़रा रवैया आपका मसलहत पसंद होना चाहिए। Thirty first August and first of September, ये फिर आसान तारीखें हैं, यानी इस वक्त हम लियोज जो वर्गोस जो हैं उनका मूड इस वक्त ज़रा बेहतर हो जाता है, घर का फ्रंट उनके लिए ज़रा इजी हो जाता है। तो इस वक्त जो है आप सेफ जोन में आते हैं थर्टी फर्स्ट को अगस्त को एंड फर्स्ट ऑफ सितंबर, यानी गुड बाय और वेलकम दोनों आपको इस वक्त सूदिंग है, आपके ऊपर आसानी है। अच्छा जी, सेकंड और थर्ड सितंबर फिर वर्गोस को पैनिक आता है, कोई ऐसा अनएक्सपेक्टेड खर्चा मूड खराब कर सकता है, कोई पैसों की डिमांड ही ना कर दे आपसे। लेकिन ये मुझे अल्लाह के हुक्म से तसल्ली है कि पैसा आपके पास आ ज़रूर रहा है तो आप उसकी वरी ना कीजिए कि अगर वो आपको खर्च करना पड़ता है तो उसकी टेंशन बिल्कुल ना लीजिए, क्योंकि ये शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह आने की खबर जो है वो पॉजिटिव है। तो जो है इस वक्त तो ये ज़रूर होगा कि टिक नहीं रहा होगा, जैसे हाथ से रेत स्लिप होती है, लेकिन इस वक्त तो आ जाएगा, तो अल्लाह करे आगे भी रब की रहमत आपके साथ रहे। लेकिन अब जो वार्निंग वर्गोज आपको हर हफ्ते मिलेगी, आपने अपने फाइनेंशियल मैटर्स में अब केयरफुल हो जाना है। आ, मतलब कोई बिजनेस इन्वेस्टमेंट प्लान आता है, आपको केयरफुली चलना है। कोई ऐसी चीज़ जो आपको रिगार्डिंग फाइनेंशियल एरिया आती है उसमें आपको बहुत समझदार हो जाना है, बहुत ज़्यादा समझदार हो जाना है कि किसी भी किस्म के माली लफड़े में कोई आपको फंसा ना दे। तो ये प्लीज़ पल्ले बांध लीजिएगा। हमारे वो वर्गोस जो हमारे भाई बिजनेस में हैं या कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटीज अवेल करना चाहते हैं, आपको यहाँ पे थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ेगा। तो बाकी जो है जो गुड लक है हमारे वर्गोस स्टूडेंट्स के लिए गुड लक हो सकती है, मनपसंद यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन आ सकता है, मनपसंद नतीजा मन चाहा अल्लाह आपको दे सकते हैं। फिर वो वर्गोस जो रूहानियत में अपग्रेड होना चाहते हैं उनके लिए अच्छा टाइम है, उनके लिए सितारा बहुत अच्छा है। वो वर्गोस जो कहीं इमिग्रेशन अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट टाइम है। वो वर्गोस जो आ, कोई इस वक्त इंटरनेशनल ट्रैवल की अपॉर्चुनिटी लेना चाहते हैं, आपका टाइम बिल्कुल ओके है, परफेक्ट है। थोड़ा बहुत दिमाग के ऊपर तनाव रह सकता है, लेकिन रोशनी भी है और थोड़ा तनाव भी है। तो इसका मतलब है उसको उसके अंदर बैलेंस आप बड़े आराम से पैदा कर सकते हैं। रिलेशनशिप एरिया में एक सितारा जहां खराबी की कोशिश कर रहा था वर्गोस, वहां पे दूसरा सितारा जो है आपको रेस्क्यू भी कर रहा था, वन वन टू टू का काम भी कर रहा था। मैं तो खाम खा में उनकी प्रमोशन कर रही होती, लेकिन खैर बहुत प्यारी सर्विस है, अल्लाह भला करे। और जो है ये ज़रूर है कि इस वक्त जो है रिलेशनशिप जो है वो आ, उसमें गुड लक भी है और थोड़ी बहुत आपकी हमें वाइसली आपकी अक्लमंदी भी रिक्वायर्ड है। कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें आपको पैनिक में वर्गोस डाल सकती हैं, पैनिक क्रिएट हो सकता है, तो वो आपने डील करना है अपने पैनिक को, क्योंकि यहाँ पे कोई ना कोई चीज़ें जो ऐसे लगता है कि वो आपको कहीं पैनिक आपके अंदर ना डालें और आप पैनिक में आके अपने रिश्तों पे ना नज़ला उतार दें। तो बिजनेस रिलेशंस में भी हमें आपका विजडम रिक्वायर्ड है और ज़ाती ज़िंदगी में भी रिक्वायर्ड है। नए रिश्ते भी आपके बन सकते हैं, उनमें भी हमें आपका वाइजली रिएक्शन चाहिए, उसमें भी हमें आपकी अक्लमंदी चाहिए। तो मेरे वर्गोस मुझे बिल्कुल डिसअपॉइंट नहीं करेंगे, ये मुझे बड़ा कॉन्फिडेंस है आप लोगों के ऊपर। बहुत सारे वर्गोस की ज़िंदगियां ट्रांसफॉर्म होने जा रही हैं। जो अकेले थे वो किसी रिलेशनशिप में चले जाएंगे, अपग्रेड हो जाएंगे। इस वक्त जो जिनको अच्छे बिजनेस पार्टनर्स की तलाश है वो तलाश ख़त्म हो जाएगी। लेकिन ये एक मिक्स सा वक्त है, तो इसको ज़रा सा समझ के चलना है। सिर्फ।
तरफ। हमारे वर्गो दोस्तों के लिए लॉन्ग अवेटेड गुड न्यूज़, आपका अपना जो रूलर है वो वो डायरेक्ट हो गया और आपके आपके घर में वो रेट्रोग्रेड हुआ था, आपके पिछले घर में चला गया, बारहवें घर में चला गया, वहां जाके उसने कोई जिसे कहते हैं तूफान बर्पा किया सारी दुनिया के लिए और अब वो ट्वेंटी एट्थ को डायरेक्ट हो जाएगा। सो, आपके लिए समझ लीजिए कि जैसे कोई बोझ उतर गया, ये आप आपको प्रैक्टिकली फील होगा, आप महसूस करेंगे कि जैसे आपके ऊपर से कोई बोझ उतर गया, आप कोई चीज़ कंधों पर उठाकर फिर रहे थे वो आपके ऊपर से चला गया। उसके बाद आपने एक और एहतियात करनी है। होता है ना समटाइम्स हम किसी की तरफ बहुत डिवोटेड होते हैं, हम हम एक डिवोशन का हमारे अंदर एक फीलिंग आती है, तो अब हम पुरखलूस पुरखलूस होकर बेलौस होकर, तो इस हफ्ते आप एक बेलौस होकर अपनी दौलत, अपना पैसा ऐसे लोगों पर लुटा लुटा सकते हैं जो उसको डिजर्व नहीं करते। मसलन आप किसी की यानी कि आप, हो सकता है कि आप अपनी दिल की डिवोशन की वजह से किसी हकदार का हक मार के किसी और को दे दें, इसका आपने ध्यान रखें। और ये देखिए, क्योंकि मकसद कहने का ये है कि ध्यान रखिए कोई आपकी रहमदिली का, आपकी मोहब्बत का नाजायज़ फ़ायदा तो नहीं उठा रहा, इसका आपने ध्यान रखना है। उसके बाद इस हफ्ते एक और चीज़ भी होती दिखाई देती है, ऐसे लगता है कि जैसे कुछ अरसे से कुछ अरसे से आपकी क्रिएटिविटी, एक चीज़ होती है सब राइटर्स ब्लॉक कहते हैं कि नए आइडियाज़ नहीं आ रहे होते, माइंड आपको लग रहा होता है कि जैसे आप बस ज़िंदगी एक रूटीन में चल रही है, तो वो जो राइटर्स ब्लॉक है वो इस हफ्ते आपके अंदर से दूर हो जाएगा, आपका दिमाग दोबारा से एकदम खुलेगा। उसके बाद आपके लिए एक मशवरा है कि आपको ज़रूर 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 कोई हॉबी इस हफ्ते बनानी चाहिए। कुछ ऐसा होना चाहिए जो आपको दुनिया से बेपरवाह कर दे, कोई हॉबी, कोई क्रिएटिविटी, कोई ऐसा काम जो फॉर हॉबी, जिसको हम हॉबी कहते हैं, you must need a hobby this week. उसके बाद आपने आपको इस हफ्ते जैसे होता है ना सम ड्रीम प्रोजेक्ट्स, ऐसी ऐसे प्रोजेक्ट जिनके बारे में कभी आपने सोचा था, ऐसे लकी बूस्टर, ऐसे ड्रीम प्रोजेक्ट्स आपको मिल सकते हैं। और उसके बाद आपने हमारे जो लियो दोस्त, सॉरी वर्गो दोस्त है ना, इनके अंदर एक चीज़ होती है कि बहुत ज़्यादा तनकीद करते हैं, बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं लोगों को और तनकीद बराए इस्लाह करते हैं। ये नहीं होता है कि थोड़े ब्लंट भी होते हैं, थोड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड भी होते हैं। ये नहीं होता कि आप किसी को तकलीफ़ पहुंचाना चाह रहे हैं या आप किसी को ताना मार रहे हैं या स्नब कर रहे हैं। आप तनकीद कर रहे होते हैं टू कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होता है। तो इस हफ्ते ये जो आपका कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है ना, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो कंट्रोल कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आप किसी को मशवरा दे रहे हो और कोई बुरा मान जाए, तो इसका आपने थोड़ा ध्यान रखना है और अपना पूरा फोकस रखिए। जो ये आपको एक लकी बूस्टर इस हफ्ते मिल सकता है या लकी ब्रेक मिल सकता है या ड्रीम प्रोजेक्ट मिल सकता है, उस पर थोड़ा सा अपना फोकस रखिएगा। आपकी नेगेटिव सॉरी पॉजिटिव एनर्जी कह रही है इट इज़ लव, लोगों का की मोहब्बत, कोऑपरेशन और चीज़ों की कॉम्प्लिकेशंस जो है ना, अगर जो कोई चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड थी आपकी ज़िंदगी में तो वो कॉम्प्लिकेशंस दूर हो सकती हैं। आपकी नेगेटिव एनर्जी एंग्जाइटी है, बेचैनी है, घबराहट है, बिला वजह लोग क्रिएट कर रहे हैं, आपको बेचैन कर रहे हैं, या आपका थोड़ा सा अपने आप को पुरसुकून रखिएगा। आपकी लव वाइब में लोग आपसे बात करना चाह रहे हैं और शायद आप इग्नोर कर रहे हैं या आप अवॉइड कर रहे हैं, सो उसको आप थोड़ा सा आ, अपने रवैये को देखिए। आपकी जो फाइनेंसेस और एजुकेशन है उसमें वो स्टेबल नहीं है। आपकी तवज्जो जो है वो अभी आप ये किताब पढ़ें, फिर आप ये पढ़ना शुरू कर देंगे, फिर आप ये, और एंड में सारा कुछ मिक्स हो जाएगा। सो उसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। आपका इस हफ्ते का लकी स्टोन गार्नेट है। गार्नेट आपका लकी स्टोन है और गार्नेट वैसे भी आपको सूट करता है, तो गार्नेट एक अपने साथ, गार्नेट का थंबल अपने पास आप रख सकते हैं। इस तरह से ये गार्नेट होता है, that you you should have. और इस हफ्ते गार्नेट आपके लिए लकी ब्रेक लेकर आएगा। आप इस हफ्ते का आपका जो लकी चार्म बन रहा है वो अंगूर बन रहे हैं, ग्रेप्स, अंगूरों का गुच्छा, और अंगूर अगर आपको डार्क कलर के मिल जाएं तो वो ज़्यादा बेहतर है। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है मुख्तसर लोग, मुख्तसर अल्फाज, मुख्तसर तवक्कुआत इस हफ्ते आपको आ, कामयाबी दिला सकती हैं। अब मूव करते हैं।